आज हम देखने वाले हैं 96 से आगे हम mcqs देखेंगे। इससे पहले 95 तक हो चुके हैं। अगर आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग देखिए, विथ एक्सप्लेन सारे mcqs हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो हम इसमें बात करने वाले हैं, जैसे कि आपको सामने क्वेश्चन दिखाई दे रहा है 96, example for a natural anticoagulant. ये बहुत बार पूछा गया है, ये सवाल अलग अलग एग्जाम में आ चुका है नेचुरल एंटीकोगुलेंट के बारे में, और इम्पोर्टेंट भी है ये, आप सभी लोगों को पता भी होगा, तो आप लोग जवाब इसका दे सकते हैं। नेचुरल एंटीकोगुलेंट कौन सा है, एग्जाम्पल आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सी आपको दिखाई दे रहा है हेपेरिन, तो ये होता है नेचुरल एंटीकोगुलेंट, ठीक है। बाकी सब सिंथेटिक है, जैसे कि ये EDTA है, तो आपको पता होगा, इसका फुल फॉर्म भी पूछता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एथिलीन डायमीन टेट्राएसिटिक एसिड। तो ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। और सारे देखिए एंटीकोगुलेंट के ऊपर पूरा video भी मेरा कंप्लीट बना हुआ है, आप देख सकते हैं। वाइल्स के ऊपर बने हुए हैं कि कौन कौन से वाइल इस्तेमाल किए जाते हैं, कौन कौन सा एंटीकोगुलेंट होता है, उसमें कलर क्या कोड होता है, सारा डिटेल video मेरे main channel lab technologist Dinesh में दिया हुआ है, आप जा कर के देख सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ पर आपको बहुत सारे प्रैक्टिकल video भी देखने को मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं EDTA, इनका इस्तेमाल कहाँ होता है, क्या यूजेस है, सब कंप्लीट। फिर भी यहाँ शॉर्ट में हम देख लेते हैं। जैसे कि ये आपका EDTA है, ये रूटीन आपके हेमेटोलॉजिकल टेस्ट में इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ट्राइसोडियम सिट्रेट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्राइसोडियम सिट्रेट आपके कोगुलेशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और यहीं से आपकी स्टार्टिंग होती है, क्योंकि जब आपको ये वाइल्स के बारे में और एंटीकोगुलेंट के बारे में पता होगा तभी आप सैंपल लेंगे और फर्दर आप टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। हेपेरिन मैंने आपको बता दिया। बाकी ACD solution जो होता है ये आपके ब्लड बैंक में काम आता है, एसिड सिट्रेट डेक्सट्रोज इसको बोलते हैं, ठीक है, preserve RBC for blood banking, HLA typing, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारा होता है कंप्लीट। हम आगे अब चलते हैं 97 पर। तो 97 आपसे पूछा है resolving power of the electron microscope. तो इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करने वाला कुछ है नहीं। तो रिजॉल्विंग पावर आप लोग Microbiology में जब माइक्रोस्कोप का लेक्चर आप लोगों ने पढ़ा होगा उसमें दिया होगा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का रिजॉल्विंग पावर यहाँ पर क्या है, ठीक है। तो अलग अलग कई जगह पर आपको देखने को मिलेगा आंसर, लेकिन यहाँ पर इसका आंसर डी है 0.1 नैनो। तो करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो जाता है, डी वाला, ठीक है। बाकी सब ऑप्शन यहाँ पर गलत दिए हुए हैं। उसके बाद हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, 98 98 यहाँ पर दिया हुआ है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अधिकतर पूछा जाता है और ये इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है। The selective media used for tubercle bacilli, तो ट्यूबरकल बेसिलाई के लिए सेलेक्टिव मीडिया कौन सा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अक्सर सवाल पूछा भी जाता है और Microbiology से कल्चर मीडिया के ऊपर बहुत सवाल बनते हैं, इसलिए आप अच्छे से पढ़िएगा उसको। तो यहाँ पर S S agar, R C M, L J और सी ए, तो करेक्ट ऑप्शन तो आप सभी लोगों को पता ही होगा, एल जे मीडिया होता है। एल जे का फुल फॉर्म आप सभी लोगों को पता है, लोवेंस्टीन जेंसन, ठीक है। तो माइक्रोबैक्टीरियम के लिए आपको एल जे मीडिया का इस्तेमाल करना है।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एलजे मीडिया, ठीक है। फुल फॉर्म भी सभी का पता होना चाहिए आपको। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जो ऑप्शन बाकी दिए हैं, एस एस आगार दिया हुआ है, तो एस एस आगार आपका पता होगा साल्मोनेला सेजिला के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सेलेक्टिव एंड डिफरेंशियल मीडियम, ठीक है, साल्मोनेला सेजिला के लिए। और उसके बाद आपका आ जाता है आर सी एम, तो आर सी एम आपका रॉबर्टसन कुक्ड मीट है, ठीक है। फुल फॉर्म आप लोगों को बता रहा हूँ मैं, रॉबर्टसन नाम सुना होगा आप सभी लोगों ने, ठीक है, देखा भी होगा मीडिया कैसे होते हैं। तो ये आपके कोलेस्ट्रेडियम, ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम स्पीसीज जो होता है उस वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है आरसीएम का। तो ये शॉर्ट फॉर्म पूछ लेता है तो आपको कन्फ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं। उसके बाद है सी ए, ठीक है, तो सी ए का फुल फॉर्म होता है सेट्रामाइड अगार, ठीक है। तो सीडोमोनास जो होता है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको आ, सबके बारे में पता होना चाहिए थोड़ा थोड़ा, तभी आपको जो है डिफ्रेंसिएशन पता होगा। बाकी आपको तो सिंपल है, इसका आंसर क्या है आंसर तो आप बता ही सकते हैं, फिर भी बाकी ऑप्शन के बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर पूछा है, अब ये हार्मोन से रिलेटेड सवाल है, 99 क्वेश्चन। यहाँ पर ये hormone produce by pineal gland, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Anatomy में आप इलेवन ट्वेल्थ में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा सारे ग्लैंड्स के बारे में, ठीक है। एंडोक्राइन एक्सोक्राइन ग्लैंड आप लोगों ने सुना होगा ना, ठीक है। तो हमें भी वाइवा में एक बार पूछा गया था कि एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन ग्लैंड में मेन डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखें। ग्लैंड्स के बारे में आप अच्छे से पढ़िएगा, ग्लैंड्स से जो हार्मोन रिलीज होते हैं उनके बारे में भी पढ़िएगा, और ये ग्लैंड्स कहाँ पर उपस्थित होते हैं वो भी पढ़िए। हार्मोन्स का काम क्या है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन से हार्मोन का क्या क्या फंक्शन है, वो सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ें तो आपके होमवर्क हो जाते हैं कि उनको पढ़ना है आपको और हमेशा याद भी रखना है। तो यहाँ पर पिनियल ग्लैंड के द्वारा कौन सा हार्मोन रिलीज होता है, तो आंसर मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ। इसका आंसर है बी नंबर, ठीक है। मेलाटोनिन जो हार्मोन होता है वो रिलीज होता है यहाँ पर पिनियल ग्लैंड के द्वारा, ठीक है। अब आपका होमवर्क है, इनके सारे के फंक्शन मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे आप। अगला जो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है ए नंबर मेलेनिन। मेलेनिन आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा, pituitary gland, hypothalamus and skin cell, ठीक। उसके बाद जो है यहाँ पर ऑक्सीटोनिन, सी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर oxytocin is produce in the hypothalamus and secreted into the blood stream by the posterior pituitary gland, okay. And D option यहाँ पर दिया है आपका एड्रीनलिन। तो एड्रीनलिन नाम से ही स्पष्ट है आप लोगों को, एड्रीनल ग्लैंड आप लोगों ने नाम सुना होगा। Adrenal medulla is located inside the adrenal cortex, okay, in the centre of तो ये जो आपका एड्रिनल ग्लैंड है, ठीक है, एड्रिनल ग्लैंड बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप इसको पढ़िए। Anatomy जब आप पढ़ेंगे सिस्टम, ठीक है, तो सिस्टम में पूरे आपको आ, अलग से एक चैप्टर है, वहाँ पर आपको ये सारे ग्लैंड्स के बारे में पढ़ने को मिल जाएंगे, उसके हार्मोन्स पढ़ने को मिल जाएंगे, उसके फंक्शन क्या-क्या होते हैं वो भी आपको डिटेल में पढ़ने को मिल जाएगा। तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको नॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। तो अच्छे से पढ़िएगा ग्लैंड्स के बारे में। और मैंने होमवर्क बता दिए, ये सारे हार्मोन्स का आपको क्या बताना है, फंक्शन मेरे को कमेंट्स करके अभी बता दीजिए, मैं सबका कमेंट्स रीड करके देखता हूँ किसको कितना पता होता है, ठीक है। चलिए अगला जो है हमारा और लास्ट सवाल है यहाँ पर पूछा जा रहा है आपसे, ये ब्लड बैंक का सवाल है, ठीक है, और आप लोगों को दिखा देता हूँ। हंड्रेड हमारे mcqs आज कंप्लीट होते हैं, इसके बाद भी कंटिन्यूस हमारे mcqs आते रहेंगे। Channel को subscribe करके रखिए, बेल आइकन दबा करके रखिए, इसी तरीके से mcqs आपको विथ एक्सप्लेन मिलते रहेंगे, ठीक है। और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब यहाँ पर आपसे सवाल पूछा गया है, the test use in blood bank to detect sensitizing antibody. तो अब यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है, तो ब्लड बैंक से रिलेटेड सवाल है यहाँ पर, पेपिन टेस्ट, सेलाइन टेस्ट और एल्बुमिन टेस्ट, ठीक है। सॉरी यहाँ पर टेस्ट है, ये स्पेलिंग मिस्टेक है, एस कर लेना इसको, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन में ही आपका सारा कुछ छुपा हुआ है कि ये तीन ऑप्शन जो है, पेपिन शब्द ये आपके कहीं से दूर दूर तक कोई कोरिलेट नहीं कर रहा है आपके ब्लड बैंक से, सेलाइन टेस्ट ये भी नहीं कर रहा है, एल्बुमिन टेस्ट ये ब्लड टेस्ट है जो कि आपके biochemistry का है, ठीक है। तो ये तीनों टेस्ट आपके रॉन्ग हो जाते हैं। अब बचता है आपका एंटी ग्लोब्यूलिन टेस्ट। कौन सा? Anti globulin test, AGT भी इसको बोलते हैं। इसका शॉर्ट फॉर्म क्या है? AGT। तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो शॉर्ट फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटी छोटी चीज़ों में हम मार खा जाते हैं कभी कभी, हमें पता सब कुछ होता है, हम पढ़ सब कुछ लेते हैं और उसके अलावा हमें प्रैक्टिकल भी सब कुछ आता है, लेकिन कभी कभी ऐसा बाय चांस मिस्टेक हो जाता है कि हम बिल्कुल छोटी चीज़ों को हम मिस कर देते हैं, जिसके कारण हमें नुकसान भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, क्योंकि एक एक नंबर बहुत मायने रखता है compitition exam में। तो अगर कभी AGT पूछ लिया, हमने ध्यान नहीं दिया कि भाई ये क्या चीज़ होता है, तो हम कूम्स टेस्ट जो है also known as anti globulin test, ठीक है। तो कूम टेस्ट तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, सब लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा कूम्स टेस्ट के बारे में। इसके ऊपर मेरे मेन चैनल पर video भी है, आप जा कर के कंप्लीट ज़रूर देखें। कूम्स टेस्ट के ऊपर भी बहुत सारे सवाल बनते हैं mcqs, वहाँ से भी, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो, वो जो आप ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारे mcqs थे आज के, और बाकी इनके बारे में डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। Pepin test also known as papaya proteins आई, ठीक है, प्रोटीनेज जो एंजाइम्स होते हैं, और सलाइन टेस्ट, एल्बुमिन टेस्ट, ये सब चीज़ें जो है, एल्बुमिन टेस्ट के बारे में आप लोगों ने सुना ही होगा, ब्लड टेस्ट है, तो ये biochemistry का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी हम बता चुके हैं उन टेस्ट के बारे में। तो इस तरीके से हमारे हंड्रेड mcqs आज कंप्लीट होते हैं। आप सपोर्ट बनाए रखिए इस चैनल पर, कंटिन्यू mcqs आते रहेंगे, हम आपको पढ़ाते रहेंगे। और शेयर करें अपने दोस्तों में, और डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप उस लिंक पर जा कर के बुक्स वगैरह मंगवा सकते हैं, बाकी चीज़ें भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। Thank you so much video देखने के लिए।